जियोती राधित्य सिंधिया अपने समर्थक विधायकों के साथ कॉंग्रेस से इस्तीफा देकर भाज़पा में शामिल तो हो गए जिसके बाद मध्य प्रदेश में कमलनाथ सरकार गिर गई भारतिय जनता पाठी का कमल खिल गया शिवराज सिंग चौहान मुख्य मंत्री बन गए लेकिन अब भी लोगों का कहना है कि जियोती राधित्य सिंधिया ना घर के रहे ना घाट के एक खबर सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है जिसमें ये दावा किया जा रहा है सिंधिया मध्यप्रदेश मंत्री मंडल के गठन में अपनी भूमी का मजबूत करना चाहते थे इसके लिए उन्होंने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी से मिलने का समय मांगा उन्हें कहा गया कि जाकर अमिच शाह से मिले जब अमिच शाह से सिंधिया मिलने पहुचे उन्हें भाजपा अध्यक्ष जेपी नजदा से मिलने की सलह दी गई जेपी नजदा ने उन्हें राजनाज सिंग के पास भेजा राजनाज सिंग सिंध्या से मिले उन्हें चाय पिलाई और फिर कहा मामला तो मध्य प्रदेश का है अब शिवराज सिंग चोहान से मिले शिवराज सिंग ने उन से पहले वीदी शर्मा से मिलने को कहा वीदी शर्मा या विश्वुदत शर्मा खजुराहों से सांसद हैं और भाजपा ने उन्हें बीती 15 फरवरी को मध्यप्रदेश भाजपा अध्यक्ष बनाया प्रदेश की राजनीती में उनकी खास पहचान नहीं है हाला कि लंबे समय से संगठन के साथ चुड़े हैं और संग में सबके चहेते हैं अब जियोती रादित्य सिंध्या को वीदी शर्मा जिमेदारी सौपेंगे यानि जियोती रादित्य सिंध्या जो ये सोच कर गए थे भाजपा में कि शायद अमिट शाह और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी से ही वो सबसे ज़्यादा करीब रहेंगे उन्हें फिलहाल वीदी शर्मा से जिमेदारिया लेनी है अब जियोती रादित्य सिंध्या के आलोचकों का कहना है कि इस पूरे घजनाकरम के बाद सिंध्या जमीन पर आ गए है मोदी और शाह उनसे मिनने के लिए तयार नहीं है सिंध्या के समर्थकों का कहना है कि हालात ऐसे नहीं है हाला कि जो लोग जियोती रादित्य सिंध्या के भाजपाई हो जाने के खिलाफ है वो अभी भी कह रहे हैं कि सिंध्या ने कॉंग्रेस छोड़ कर गलती ही की है SPN 9 News से मेगा की रिपोर्ट